हेलो एब्रिवन वेल्कम बैक माय चैनल आई होब कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे तो अच्छे रहिए सुष्थ रहिए मस्त रहिए हसते रहिए और ऐसे ही मेरे वीडियो देखते रहिए तो आज मैं लेकर आई हूँ आप लोग लिए बहुत ही यूसफुल वीडि चिलके वाली वो लिए यह साबुत मुंग नहीं है जो टूटा हुआ मुंगी दाल होती है वो लिए मैंने चिलके वाली और इसको मतलब जो भी हम इससे पकोड़ी बनाते हैं तो बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी बनती है वैसे तो आप दुलियो यूस कर सकते लेकिन यह भी हमारे पास पढ़ी हुई थी तो इसको मतलब बहुत से लोगों को इसमें कंटाल आता है कि मतलब इसको दोने होने में काफी डिफिकल्ट होता है उनको इसको वाश करो यह करो इसलिए लोग थोड़ा कम प्रैफर करते हैं लेकिन आज मैं आपके साथ टिप्स शेयर करू ब्लॉक नहीं क्योंकि चिल्कें हैं सिंक में डाल दे दें दो ब्लॉक हो जाते हैं तो आपको क्या करना है कि दालको के पहले किसी वी ऐसे बुर्तन में ले लिए जिसमें आप अच्छे से उसको मलकर साफ कर सके ठीक है तो मैं यहाँ पर छोटे से प्लैटर पर रही हूं आ तो जितने भी इसके छिलके वगएरा होते हैं वो अपने आपी निकल जाते हैं लेकिन कुछ-कुछ डाल के टुकड़े ऐसे होते जिन पर लगा होता है तो आप उनको इस तरीके से रफ करेंगे मस लेंगे तो जो जिन पर चिपका होगा ना उनसे भी निकल जाएगा फ्रक्य तो जो जो बिना चिलके की डाल होती है तो फिर आप захanas Absorb करके दहिंगे कि किसके जादा dramенно, यहाँ पर देखिए मैंने इस तरीके से चक्ति 3 कि आइश वार भॉष किया है और इसके सारी चक्ति शिंठ के ऑल करके डाल ही चक्ति से कि सारी चिलके है वो छलनी के ऊपर ही जा रहे हैं एक भी मतलब चिलका जो है वो हमारी सिंग के अंदर नहीं जाएगा पर आप देख सकते हैं कितना सारा सिंग में चिलके आ गए थे तो यहाँ पर देखें इस तरीके से मैंने फड़ा फट से तीन से चार पर अच्छे से वाश करके सारा जो भ बिल्कुल हटाना चाहते हैं तो एक दो बार और अच्छे से मल कर वश कर दीजिए तो वो भी सारे निकल जाएंगे तो इसमें से मूंकी डाल में क्या होता है कि पानी बहुत ज्यादा अपनी कौनिटी में होता है क्योंकि इसके अंदर ही इनहेंस होता है पानी लेकिन क्या जालने के लिए इसको चलनी में डालके रख दिया है थोड़ी देर के लिए और यह देखे इस तरीके से फिर से एक बार मैं अच्छे से और पॉश कर दूंगी इसको थोड़ा सा पानी निकलने तक के लिए रख दूंगी जिससे पंदरा मिट में इसका पानी पूरा निकल फिर आप अपने कोई विडिस बना सकते हैं कचोड़ी पकोड़ी जो भी आपको बनाना है आप चीला वगएरा कुछ भी बनाईए तो यहां पर देखिए कि इस तरीके से जो भी जितने भी छिलके हैं सारे हमारे इस छलनी पर आ गए हैं और बिल्कुल एक आधी पीस जो है ब मैं इसको गाई को डाल दूँगी तो इस सारे छिलकों को मैं एक मतलब छोड़ी सी पॉलिथिन में फिल कर दूँगी और इसको मैं गाई को डाल दूँगी ठीक है कोई भी एनिवल सो आप उसको खिला दीजिए और अगर कोई नहीं है फिर तो आपके पार लाश अप्सन है कि इसको ठोल कर सकते हैं तो मैंने इसको भी उजिस बता दी है कि आप इसको भी कितने तरीके से यूज़ कर सकते हैं नहीं तो आप चाहे तो अपने पॉट वगएरा जो गमले वगएरा होता है उनमें भी इसको डाल सकते है ठीक है और यह देखिए बहुत अच्छे से क्ली लिए जाती है तो सारा जो भी कुछ है इसमें आ गया है और सोची अगर यह इतना ही सारे छिलके हमारे फड़ा पड़ जिलके हैं वह सब हमारे सिंक में चले जाते हैं और इससे ब्लॉक हो जाता है कई बार ऐसा एक दुबार मेरे साथ हो चुका था इसलिए कहते ना गलतियों से ही सीखते हैं तो मैंने का चलो इस प्रॉब्लम साइद मुझे औरों को भी होती होगी तो अपना ये टिफ सेर कर देती हूँ साइद किसी की हैल्प हो जाए तो और दूसरी मतलब यहाँ पर सिकाइद आत वे दब्लवाहता है तो ईजरूर जाता है तो उसके बाद सब्सक्राइब हो जिल्व जरूब दाल को जरो में ऊब्लाइल दौसरी से निकल ही लेकिन ष्जिलकी तो इसलिए पнич念र कर दे आ हैँ prosecutors श्रूरी है तो इसके बाद मैं 22 По lawग इसके बाद मैं आपके साथ différents और यहां पर शेयर करूँगे कि देखिए मैंने यहाँ पर आपको बताया था कि आप इस तरीके की और्गनाइजर यूज़ कर सकते जिससे क्या पानी वगएरा जो भी सोप का होता है वो आपका इसमें नहीं होता है जिससे सावून मेल्ट नहीं होता है नीचे घिरता रहता है लेकिन क पूल रहती है कि साइट से कई बार जमा हो जाता है जैसा कि यहां पर मैं आपको दिखाती देके हूं तो यहा पर देखे तो आपको क्या करना है कि मतलब एक जो भी आप अपना स्पांजर यूज़ करते हैं वर्तनों क्लीन करने के लिए scrubber जो भी उरकिनी होगा कि आप जो smook जाएगाश बहुortun से होगा उसका जाए कृना साबुन ज़ल्दीसे मतलब सोग हो जाएगा यहां पर मैल्ट भी नहीं वहीं कि आपका साबुन है एक्स्टर वह उद्धाल लगेशाटा तह नहीं लगेगा और सारक सारा इस क्रवर पर ही रहने वाला है और इससे क्या है कि तो सल्दी सूख जाएगा और कई बार क्या होता है उपर से अलका सा गीला हो जाता है जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ तो इस तरीके से आप पोच दीजिए जो भी उपर का गीला है तो इससे क्या जल्दी साबून आपका सूख जाएगा किचिन बगेरा में इती दूप नहीं आती है तो इसलिए बैल्ट होता रहता है और यहां पर देखिए जो साबून मेरे हाथ में लगया था साफ करने के लि अगर सोचें तो बहुत सारी बचट होती है कि आप देखिए इस पे इस ता सारा सोप लग गया है तो अब आप इसी सोप को बतलब बरतर पग्यारा दोने के लिए यूज़ कर सकते हैं किसी भी चीज़ के लिए आप इसको यूज़ कर सकते तो इस तरीके से स्क्रबर रख इस्क्रवर रखने ते क्या है कि इस्क्रवर तो पानी जो है इस्क्रवर में होगा वो भी दीरे-दीरे करके नीचे आता रहेगा और आपका साबूर भी मेल्ट नहीं होगा तो आज एक टिप्स और मेरे माइंड में आई थी जो कि मेरे साथ ऐसा हुआ था तो मैंने स्वरा चलो सेयर कर देती हूँ आप लोगे साथ तो यहाँ पर देखिए कुछ कपड़े होते हैं तब कम पर जाती है एक लिप्स बगरा तो आप एक क्लेचर का भी यूज़ कर सकते हैं तो वह बिल्कुल ही मतलब और नहीं रहा था तो मैंने की चलो यह आईडिया अच्छा है तो मैंने आप लोगे साथ श्यार कर दिया आईडिया पसंद आया है तो एक लाइक जुरूर दे दीजेगा तो यहाँ पर देखिए कितना भी खीचेंगे आप फूर तो भी नहीं न प्याच का खाना बनाना है तो आप क्या बनाते हैं मेरे माइन में सबसे पहले तो यही आता है कि चलो पूरियां बना देते हैं आलू टमाटर की सबजी बना देते हैं थोड़ी सी पेटे की सबजी बना देते हैं और उसी के साथ थोड़ी सी हरी मिर्श भी फ्राइब कर दे फिर मिलेंगे आप सही किसे अपने नेक्स वीडियो में तिल लेंड बबाई